लाडली बहनों के आज सोमवार को खाते में आएंगे बारह सौ पचास रुपए। जी हां, मध्य प्रदेश की लाडली बहनों के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आ गई है, क्योंकि आज ladli behna योजना के अंतर्गत मिलने वाली बारह सौ पचास रुपए बहनों के खाते में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। इस योजना में अभी कुल पंद्रह किस्तें जारी कर दी गई है। अब आज सोमवार को सोलहवीं किस्त लाडली बहनों के खाते में ट्रांसफर कर दी जाएंगी। बता दें, मुख्यमंत्री मोहन यादव नौ सितम्बर को सागर जिले के बीना से ladli behna योजना की सवा करोड़ बहनों के खातों में एक हजार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की राशि जारी करेंगे, जिसके जरिए सभी लाडली बहनों के खाते में बारह सौ पचास रूपए पहुंच जाएंगे। पहले अनुमान लगाया जा रहा था कि दस सितंबर को लाडली बहनों के खाते में पैसे ट्रांसफर किए जाएंगे, लेकिन अब एक दिन पहले ही बहनों के खाते में पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे। ladli behna योजना में दो लाख नाम कटे। बता दें, ladli behna योजना के संबंध में कांग्रेस अक्सर दो सवाल उठाती है, जिसमें बीजेपी द्वारा योजना की राशि बढ़ाकर तीन हजार रुपए करने और जिन लाखों महिलाओं के नाम काटे गए उन्हें दोबारा जोड़ने की मांग कांग्रेस करती रहती है। बता दें, प्रदेश में यह योजना इसलिए प्रारंभ की गई थी ताकि महिलाएं आर्थिक रूप से सशक्त हो सके, लेकिन ladli behna योजना में रजिस्टर्ड महिलाओं की संख्या में लगातार कमी आ रही है। लेकिन इसकी वाजिब वजह भी है, क्योंकि ज्यादातर महिला उम्र की वजह से अपात्र होती जा रही है। वही योजना में अभी नया पंजीयन भी नहीं हो रहा है, जिससे इस योजना में महिलाओं की संख्या लगातार घट रही है। बता दें, सबसे अहम तथ्य तो यह है कि योजना में दो लाख से ज्यादा महिलाओं के नाम शुरुआत में ही काट दिए गए थे। इसमें सबसे ज्यादा तो लाखों महिलाओं ने अपात्र होते हुए भी आवेदन कर दिया था। इस कारण दो लाख आपत्तियां भी प्राप्त हुई थीं, जिसके बाद अपात्र बहनों के नाम काटे गए थे। बता दें, वर्तमान में इस योजना के अंतर्गत कुल एक करोड़ उनतीस लाख महिलाओं को हर माह बारह सौ पचास रूपए दिए जा रहे हैं। ladli behna योजना पर फिर से छिड़ी सियासत। जी हां, मध्य प्रदेश की ladli behna योजना देश भर में सबसे चर्चित योजना है। इसी को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार ने भी इस योजना को लागू किया है, लेकिन अब प्रदेश में इस योजना को लेकर सियासत छिड़ गई है। बता दें, पीसीसी चीफ जीतू पटवारी फिर से ladli behna योजना को लेकर बीजेपी पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि मोहन भैया बहनों को बारह सौ पचास रूपये दे रहे हो, लेकिन जीजा जी को हर महीने पाँच हजार रूपये का बिजली का झटका क्यों दे रहे हो? आखिर जीजा जी से इतनी नफरत क्यों है? बता दें, कांग्रेस पार्टी लाडली बहन योजना को लेकर आए दिन भाजपा पर तंज कसती रहती है। mp में करंट से पूरा परिवार झुलसा, पिता के साथ पुत्र की भी दर्दनाक मौत। जी हां, मध्य प्रदेश में एक पूरा परिवार करंट से झुलस गया है, क्योंकि घर के अंदर करंट फैल गया था। इस कारण एक लड़का करंट की चपेट में आ गया, लेकिन उसको बचाने आए पिता भी इसकी चपेट में आकर झुलस गए। इस कारण करंट लगने से दोनों की मौत हो गई, जबकि माँ बेटी भी पिता पुत्र को बचाने में झुलस गईं। दोनों को गंभीर अवस्था में अस्पताल भेजा गया है। बताया जा रहा है कि घर की साफ सफाई चल रही थी, तभी पानी की मोटर से करंट पूरे घर में फैल गया और करंट लगने से घर के मुखिया प्रेमदत्त शर्मा की मौत हो गई, जबकि उनके 18 वर्षीय पुत्र कृष्णा उर्फ पवित्र ने भी दम तोड़ दिया। वहीं प्रेमदत्त शर्मा की पत्नी और बेटी करंट से बुरी तरह झुलस गईं। उन्हें गंभीर हालत में एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि मकान का निर्माण होने के कारण यह परिवार एक किराए के मकान में रह रहा था।
mp में तहसीलों में बड़ा बदलाव, जमीन और नामांतरण में आने वाली झंझट होगी खत्म। बता दें, मध्य प्रदेश में जमीनों से संबंधित झंझटें अब खत्म की जा रही हैं, क्योंकि राज्य भर की तहसीलों में साइबर तहसीलें की जल्द शुरुआत की जा रही है। बता दें, आम तहसीलों की बजाय साइबर तहसीलों में कामकाज में न केवल पारदर्शिता रहेगी, बल्कि इससे लोगों को सुविधा भी होगी। सबसे खास बात यह है कि साइबर तहसीलों में जमीन की रजिस्ट्री होने पर बिना किसी आवेदन के ही नामांतरण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। साथ ही इन तहसीलों में नामांतरण आदेश ऑनलाइन दिया जाता है। वहीं साइबर तहसीलों में खसरा, नक्शा जैसे भू अभिलेख तुरंत ऑनलाइन दर्ज हो जाते हैं। इतना ही नहीं, खसरा, नक्शा आदि की प्रमाणित प्रति भी तुरंत मिल जाती है। वहीं व्हाट्सएप या ईमेल पर ये ऑनलाइन मिल जाती है। यानी किसानों की अब कई सारी झंझटें खत्म की जा रही हैं। बिजली चोरी करने वालों की अब खैर नहीं, सख्त एक्शन में कंपनी इस तकनीक से पकड़ रही चोर। बिजली चोरी के बढ़ते मामलों को रोकने के लिए केंद्रीय डिस्कॉम ने सत्यापन के लिए mp के 16 जिलों में लगभग पच्चीस हजार उपभोक्ताओं की पहचान कर ली है। इनमें से 9000 के घरों में एक नहीं बल्कि कई मीटर लगे हैं। वहीं हजारों उपभोक्ता ऐसे घरों में रहते हैं जो बड़े भूखंडों पर बने हैं, लेकिन यहाँ फिर भी असामान्य रूप से बिजली की खपत कम होती है। बता दें, केंद्रीय डिस्कॉम से मिली जानकारी के मुताबिक केंद्रीय डिस्कॉम के अंतर्गत आने वाले mp के सोलह जिलों में लगभग चौंतीस लाख सिंगल फेज उपभोक्ता हैं और दो लाख के लगभग थ्री फेज घरेलू उपभोक्ता हैं। बता दें, मध्य प्रदेश के इन घरेलू उपभोक्ताओं में से पच्चीस हजार तीन सौ तिरसठ परिसरों को बिजली अनियमितताओं के लिए चिन्हित किया गया है और जल्द ही बिजली कंपनियां इन लोगों पर एक्शन लेने वाली है। दिग्विजय सिंह के बुरे दिन, बेटा बेटी किले में नहीं देते प्रवेश। मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह के बुरे दिन चल रहे हैं और उन्हें उनके बेटे बेटी राघौगढ़ के किले में तक प्रवेश नहीं करने देते हैं। बता दें, ये बातें प्रदेश भाजपा के मीडिया प्रभारी आशीष अग्रवाल ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखी हैं। आशीष अग्रवाल यही नहीं रुके, उन्होंने अपने ट्वीट में दिग्विजय सिंह पर और भी कई हमले बोले हैं। बता दें कि दिग्विजय सिंह के द्वारा बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष वीडी शर्मा को लेकर की गई विवादित टिप्पणी को लेकर mp की सियासत में बवाल मचा हुआ है। वहीं भाजपा भी लगातार दिग्विजय पर हमले कर रही है। अजब mp के गजब डॉक्टर, ऑपरेशन के बाद महिला के पेट में छोड़ा कपड़ा, इलाज के दौरान मौत। बता दें, मध्य प्रदेश में एक बार फिर डॉक्टरों की बड़ी लापरवाही सामने आई है। सागर के निजी अस्पताल में ऑपरेशन के बाद महिला के पेट में डॉक्टरों ने कपड़ा छोड़ दिया, जिससे एक साल बाद उसकी मौत हो गई। वहीं मृतक अपने पीछे ग्यारह माह की बच्ची छोड़ गई है। घटना से गुस्साए परिजन ने शनिवार को अस्पताल के बाहर जमकर हंगामा किया और मासूम बच्ची के भरण पोषण के लिए मुआवजे की मांग की है। सुनील अहिरवार ने बताया कि पेट दर्द अधिक बढ़ने लगा तो हम कई सारे अस्पताल ले गए, लेकिन कोई आराम नहीं हुआ। इसके बाद 23 अगस्त 2024 में सुनीता को सागर के ही एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां चार दिन बाद डॉक्टरों ने परीक्षण कर बताया कि उसके पेट में कपड़ा है, जिसे निकालने के लिए हमें ऑपरेशन करना पड़ेगा। इसके बाद डॉक्टरों ने महिला के पेट में मौजूद कपड़े को बाहर निकाला और कुछ दिनों तक उसे अस्पताल में ही रखा गया, लेकिन कपड़े से इन्फेक्शन अधिक फैल जाने से सात सितंबर शनिवार को इलाज के दौरान महिला की मौत हो गई।
खतरनाक हैं अगले 48 घंटे। उज्जैन, जबलपुर, छिंदवाड़ा समेत इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। बता दें, मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। यहाँ एक और वेदर सिस्टम एक्टिव होने के चलते मौसम विभाग ने आगामी 48 घंटों के दौरान प्रदेश के कई जिलों में झमाझम बारिश का अलर्ट जारी किया है। बता दें, उज्जैन, जबलपुर, छिंदवाड़ा समेत सत्रह जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बंगाल की खाड़ी में अति कम दबाव का क्षेत्र बनने से एक और सिस्टम एक्टिव हुआ है। इस मौसम प्रणाली के रविवार को अवदाब के क्षेत्र में बदलने की संभावना है। वहीं मध्य प्रदेश से मानसून द्रोणिका भी गुजर रही है। अवदाब के क्षेत्र के आगे बढ़ने की वजह से प्रदेश में आज से एक बार फिर अच्छी बारिश का दौर शुरू हो सकता है। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि 10 सितंबर को बारिश को भी बारिश का स्ट्रांग सिस्टम एक्टिव हो जाएगा। ऐसे में मध्य प्रदेश में 9 से 11 सितंबर तक तूफानी बारिश का दौर चलेगा। mp का नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट, यहां अक्टूबर से रोज उड़ेगी 50 फ्लाइट। जी हां, मध्य प्रदेश में हवाई सेवाओं का तेजी से विस्तार हो रहा है। नए एयरपोर्ट चालू किए जा रहे हैं, पुराने एयरपोर्ट में सुविधाएं और फ्लाइट बढ़ाई जा रही हैं। वहीं रीवा में नए एयरपोर्ट के साथ ही हाल ही में ग्वालियर के एयरपोर्ट को बढ़ाया गया है। वहीं जबलपुर एयरपोर्ट के विस्तार का काम तो अभी भी चल रहा है। तो कुछ ऐसा ही हाल mp की राजधानी भोपाल के राजा भोज एयरपोर्ट का है, जिसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट के रूप में तेजी से डेवलप किया जा रहा है। बता दें, भोपाल के राजा भोज एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट के रूप में अपग्रेड किया जा रहा है। अब यहां से सीधे सिंगापुर और दुबई के लिए फ्लाइट शुरू होने वाली हैं, जिनके लिए नोटिफिकेशन भी हो चुका है। वहीं राजा भोज विमानतल से अब सप्ताह में सातों दिन 24 घंटे हवाई सेवा का संचालित की जाएगी। इतना ही नहीं, यहां से अब देश विदेश के लिए रोज 50 फ्लाइट उड़ेगी। साथ ही फ्लाइट की संख्या एक अक्टूबर से बढ़ाने की तैयारी चल रही है।